हेलो फर्स्ट ईयर, आज हम बहुत ही इंटरेस्टिंग ऑर्गेनिज्म की बात करेंगे और वो है virus. virus शब्द से आप सभी वाकिफ़ हैं, आपने इलेवेंथ ट्वेल्थ में भी इसके बारे में पढ़ा है और इस पेंडेमिक में जो नहीं जानता था virus के बारे में उसकी ज़ुबान पर भी virus का नाम है। तो आप सभी इस virus के बारे में प्रिलिमिनरी चीज़ें जानते हैं सभी। आज हम आपको और थोड़ा डिटेल में बताएँगे कि वायरसेस कैसे जीव होते हैं, क्या करते हैं, ये किस आकृति के होते हैं, किस साइज़ के होते हैं, किस प्रकार से ये रेप्लिकेट करते हैं और क्या ये बीमारियाँ फैलाते हैं। तो सबसे पहले हम इसके इतिहास को जानना चाहेंगे कि virus जो हैं वो कैसे खोजे गए, क्योंकि इनका आविष्कार नहीं हुआ है, ये खोजे गए हैं क्योंकि ये इस प्लेनेट पर पहले से मौजूद थे। तो जिस वक्त हमने बैक्टीरिया पढ़ा था उस वक्त हम बात कर रहे थे कि बैक्टीरिया, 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 और उनको हम छान सकते थे बैक्टीरियल फिल्टर्स के द्वारा। मतलब जब ये बात चल रही थी, यानी जो सत्रहवीं अठारहवीं सदी सदी थी, उस शताब्दी में, उन्नीसवीं शताब्दी के भी शुरुआत में भी बैक्टीरिया की ही बातें हुआ करती थी, यानी उसके बारे में ही वैज्ञानिकों को और बाकी और जो पढ़ाने पढ़ने पढ़ाने वाले थे उन्हें कुछ ज्ञान था इसका। जो virus हैं ये बहुत ही छोटे नॉन स्पेसिफिक ए सेल्यूलर ऑर्गेनिजम्स हैं। देखिए हमने लिखा है स्मॉलेस्ट ए सेल्यूलर ऑर्गेनिजम्स। स्मॉलेस्ट का मतलब आप सभी समझ गए होंगे that they are ultra microscopic, बहुत छोटे हैं, they can not be seen by naked eyes. अगर आप बिना कुछ माइक्रोस्कोप या अल्ट्रा माइक्रोस्कोप यूज नहीं करेंगे तो आप अपनी आँखों से इन्हें नहीं देख सकते। So in that sense they are very smallest, ultra microscopics rather I must say. Acellular जहां वर्ड आ गया, आ सेल्यूलर मतलब ए मीन्स विदाउट सेल, अर्थात इसमें कोई भी साइटोप्लाज्म वगैरह या उसके साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनल्स मौजूद नहीं होते। आप इसे सेल नहीं कह सकते। जैसे आप प्लांट्स की बात करते हैं तो कहते हैं ये प्लांट सेल है, ये एनिमल सेल है, क्योंकि एनिमल सेल में सेल वॉल नहीं है और प्लांट सेल में सेल वॉल है। यहाँ पर इनके साथ ऐसा कुछ भी नहीं है। They cannot be separated through bacterial filters. अब जब 19वीं सदी का प्रारंभ जो था उसमें सिर्फ बैक्टीरिया के बारे में ही बातें हो रही थी, तो लोगों ने सोचा कि ये भी बैक्टीरिया होंगे, तो उन्हें छान के देखा गया तो वो बैक्टीरियल फिल्टर के थ्रू छन गए, मतलब they can not be separated through bacterial filters. इसका मतलब कि वो बैक्टीरिया नहीं है।
अब हम इसकी हिस्ट्री के पीछे जाते हैं कि ये इस तरह के जीव सामने कैसे आए। तो एक रशियन साइंटिस्ट थे इवानोवस्की, और उनसे भी पहले आप अगर देखें तो एडोल्फ मेयर थे। एडोल्फ मेयर ने 1886 में ये रिपोर्ट करके बताया कि कुछ इस प्रकार के स्मॉल या स्मॉलेस्ट ऑर्गेनिजम्स हैं जो कि इन्फेक्शियस नेचर के हैं। इसका मतलब Adolf Meyer first reported infectious nature of virus. ये virus नाम अभी हम दे रहे हैं, पर पहले ये नाम नहीं था, सिर्फ उन्हें एक एंटिटी के तौर पर, एक ऑर्गेनिज्म के तौर पर जाना जाता था। तो एडोल्फ मेयर ने कहा कि ये इन्फेक्शियस प्रकार के जीव हैं। फिर इवानोवस्की जो थे, डीजे इवानोवस्की, उन्होंने 1892 में ये बता दिया, जब वो टोबैको मोज़ेक पर काम कर रहे थे तो उन्होंने क्या देखा, वो उसको ऑब्जर्व नहीं कर पाए, लेकिन उसको, उसके एक तरह से जिसे कहते हैं इन्फेक्शियस नेचर को उन्होंने ऑब्जर्व कर लिया था। उन्होंने पाया कि जब वो जो हेल्दी टोबैको प्लांट होते हैं उनको अगर वो जो अनहेल्दी प्लांट्स थे टोबैको मोज़ेक से ग्रसित, उनके साथ जब वो उन्हें रब किया करते थे तो उन्हें लगता था कि वही सिम्टम्स जो कि अनहेल्दी प्लांट में थे, डिजीज में थे, वो हेल्दी में आ जाते थे। This indicated that there was some pathogen in the filtrate. और उन्होंने क्या किया था कि जो बैक्टीरियल फिल्टर से जो छनित्र आता था, उस छनित्र को उन्होंने डाला उस पर, हेल्दी प्लांट पर टोबैको के, तो उन्होंने पाया कि वो के वही सिम्टम्स आ गए। इस बात ने उन्हें एक तरह से सोचने पे मजबूर कर दिया कि कोई ना कोई इस पानी में या ये जो छनित्र आया है, बैक्टीरियल फिल्टर से छन के जो नीचे टेस्ट ट्यूब में आया है, उसमें कुछ ना बात, कुछ ना कुछ तो बात है। But he could not find the reasons. उसको, उनको कोई कारण पता नहीं लग पाए। और एक साल के बाद जो डच साइंटिस्ट थे बेजरिंक, काम तो उन्होंने एक साल बाद ही कर दिया था शुरू, लेकिन ही कंफर्म्ड इन nineteen eight, eighteen ninety eight, ninety eight में जाकर के, यानी six years after the founding of और या फाइंडिंग ऑफ द इवानोवस्की। तो इवानोवस्की के लगभग छः साल बाद में जो बेजरिंक थे उन्होंने कंफर्म करा the same results of the same experiment and he named this matter. उन्हों-, उनको जो ये मैटर मिला, या कह लीजिए आप virus को उन्होंने नाम दिया कंटेजियम वाइवम फ्लूइडम, जिसका मतलब है living fluid contaminant. Contagium vivum fluidum आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि किसने ये नाम दिया था, तो बेजरिंक नाम के डच साइंटिस्ट ने इस नाम को दिया था। और इसका मतलब क्या होता है, लिविंग फ्लूइड होता है जो कि, या इन्फेक्शियस लिविंग फ्लूइड, आप दोनों तरह से इसे बोल सकते हैं।
कि ऐसा जीवित द्रव जो कि कैसा है, संक्रमित कर सकता है, संक्रमण फैला सकता है। यही जो फाइंडिंग्स थी, लॉफलर और फ्रॉश ने भी सक्सेस इसमें पाई और उन्होंने भी जो फुट एंड माउथ डिजीज थी कैटल्स में, उसको उसमें पाया कि वो भी बैक्टीरिया जो बैक्टीरिया फ्री फिल्ट्रेट जो था उससे वो डिजीज फैल रही थी। जो डी हैरली थे उन्होंने 1917 में बैक्टीरियोफेज के बारे में इंफॉर्मेशन दी। आप सभी जानते हैं बैक्टीरियोफेज क्या होते हैं, बैक्टीरियल ईटर्स, ऐसे virus जो कि बैक्टीरिया को खाते हैं, इसीलिए ऐसे virus को हम बैक्टीरियल ईटर्स के नाम से जानते हैं। और फिर 1930 में इसकी डिटेल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की गई। जो एम श्लेसिंगर थे उन्होंने 33 में आइसोलेट करा इसको, बैक्टीरियोफेज को, बाय यूजिंग सेंट्रीफ्यूगेशन टेक्निक जो थे इन्होंने सेंट्रीफ्यूगेशन यानी कि, अ, अपकेंद्रण, सेंट्रीफ्यूगेशन जो होता है, सेंट्रीफ्यूजिंग मशीन जो होता है, सेंट्रीफ्यूज मशीन के अंदर ट्यूब्स रख दी जाती हैं और उनको घुमाया जाता है, रेवोल्यूशन पर मिनट जितने भी अकॉर्डिंगली रखे जाते हैं, तो उससे आपके सामने आ जाता है एक तो सेडिम, एक तरह से सेडिमेंटेशन हो जाता है हर चीज़ का। तो इस प्रकार से उन्होंने इसके बैक्टीरियोफेज के बारे में जानकारी को उपलब्ध कराया। अब सबसे इम्पॉर्टेंट जो डिस्कवरी थी वो थी स्टैनले की, जिसने कि तूफान ला दिया एक तरह से वैज्ञानिक जगत में या माइक्रोबायोलॉजी के फील्ड में। किस प्रकार से कि 1935 में जो स्टैनले थे, स्टैनले नाम के वैज्ञानिक, उन्होंने using substances for protein precipitation, protein precipitation के लिए जो सब्सटेंसेस यूज होते थे उन्होंने उन्हीं का इस्तेमाल करके और सक्सेसफुली उन्होंने टोबैको मोज़ेक virus को क्रिस्टलाइज कर दिया। और ये एक ऐसी, इसने एक तरह से क्रांति ला दी। जो कंटेजियम वाइवम फ्लूइडम जो था या जो इन्फेक्शियस फ्लूइड जो था, लिविंग फ्लूइड था, उसको इन्होंने क्रिस्टलाइज कर दिया और क्रिस्टलाइज करके उसको फिर से डिसॉल्व करके और उन्होंने बताया कि ये डिजीज़ को फैला सकता है, यानी अभी भी ये क्रिस्टल फॉर्म में ये इनएक्टिव रहता है और क्रिस्टल से बाहर निकलते ये डिसॉल्व होते ही एक्टिव फॉर्म में आ जाता है। और ये एक बहुत बड़ी डिस्कवरी थी कि एक ऐसा ऑर्गेनिज्म जो कि जीवित भी है और नहीं भी है, यानी एनिमेट भी है, उसमें प्रॉपर्टीज और इनएनिमेट प्रॉपर्टीज भी हैं। एंड अकॉर्डिंग टू इवानोवस्की कहा गया that they are ultra microscopic disease causing parasites.
अल्ट्रा माइक्रोस्कोपिक का मतलब बहुत छोटे, अत्यंत छोटे जीव जो कि बीमारी फैलाते हैं और पैरासाइट हैं। पैरासाइट आप सभी जानते हैं। पैरासाइट वो जीव होते हैं जो कि जीवित जीव द्रव्य जिन्हें चाहिए होता है अपना जीवन चलाने के लिए। एंड अकॉर्डिंग टू बॉर्डन जो थे, बॉर्डन नाइन के जो साइंटिस्ट थे 1943 में बॉर्डन ने बताया पैथोजेनिक ऑब्लिगेट पैरासाइट। उन्होंने इन्हें कहा that what are viruses, viruses are pathogenic obligate for parasite. अब देखिए तीन शब्द हैं इसमें, पैथोजेनिक अर्थात बीमारी फैलाने वाले, जो बीमारी फैला रहा है वो निश्चित रूप से एक पैरासाइट होगा, क्योंकि ये एक सेइंग आपको हमने पहले भी बताई है कि एक पैरासाइट हमेशा एक पैथोजन हो ये अनिवार्य नहीं है, लेकिन एक पैथोजन हमेशा एक पैरासाइट होगा ये अनिवार्य है। तो आपको पैरासाइट की परिभाषा भी आ गई है, पैथोजन की भी अब आ गई है। अब बचा ऑब्लिगेट। ऑब्लिगेट का मतलब जिसके पास कोई विकल्प नहीं है, अविकल्पी। दो शब्द होते हैं किसी भी जीव को डिस्क्राइब करने के लिए, अगर हमें उसकी होस्ट की रेंज बतानी होती है तो, कि ऑब्लिगेट या फैकल्टेटिव। किसी होस्ट को लेकर के वो बहुत ज़्यादा पर्टिकुलर है, उसके बिना नहीं रह सकता, उसे हम कहते हैं अविकल्पी। जिसके पास कोई विकल्प होता है उसे हम कहते हैं झूठे, यानी फैकल्टेटिव। तो उन्होंने कहा बर्डन ने कि ये एक पैथोजेनिक ऑब्लिगेट पैरासाइट प्रकार की जीव है। Then according to Loff कहा गया 1950, देखिए आप इन सन को देख रहे हैं, 1935 स्टैनले का काम, 1943 बॉर्डन का एंड लॉफ का 1957। इसका मतलब ये कोई खास खासा पुराना कोई नहीं है विज्ञान, यानी virus के बारे में जो जानकारी आपको हम दे रहे हैं, ये जानकारी आप सोच के देखिए, ये जस्ट पिछली सदी की है, जिसमें आपके जो पेरेंट्स हैं वो इस चीज़ को उन्होंने पढ़ा है। अकॉर्डिंग टू लॉफ जो था वो था that they are completely intracellular and pathogenic and have only one type of nucleic acid. Loff का ये कहना था कि virus क्या है, virus कंप्लीटली इंट्रासेल्यूलर। देखिए ये वर्ड भी आप ध्यान रखेंगे, हमने इंटरसेल्यूलर नहीं कहा, इंट्रासेल्यूलर। इसका मतलब वायरसेस ऐसे जीव हैं जो कि कोशिका के एक कोशिका के भीतर ही रहेगा और पैथोजेनिक है। अभी आपको बताया हमने कि वो एक ऐसा पैरासाइट है जो कि बीमारी भी फैलाता है and have only one type of nucleic acid. Loff ने ये बता दिया था कि इनके अंदर सिर्फ एक प्रकार का ही न्यूक्लिक एसिड होता है, दोनों प्रकार का नहीं होता।
अब हमने इसके बारे में काफ़ी कुछ जानकारी प्राप्त कर ली। अब हम बात करते हैं कि इनके जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, क्योंकि इतनी जो स्टडी हमने अभी पढ़ी, जाना उसके बारे में, उसके आधार पर अब हम इसके सामान्य जो इसके लक्षण होते हैं उनके बारे में अब हम बात करते हैं। हमने सबसे पहले आपको बोला था कि ये कैसे हैं, अल्ट्रा माइक्रोस्कोपिक या स्मॉलेस्ट ऑर्गेनिज्म है। फिर हमने कहा that they are acellular. Acellular का मतलब इसमें कोई साइटोप्लाज्म नहीं होता, कोई सेल्यूलर ऑर्गेनल्स नहीं होते। अब ये सब नहीं है तो इनडायरेक्टली डायरेक्टली मतलब क्या हुआ, that they don't have any kind of metabolism, they don't grow, they don't divide. क्योंकि जब उनके पास कोई मशीनरी ही नहीं है तो हम नहीं कह सकते, इसीलिए हम नहीं कहते उनको कि virus बढ़ रहा है। हम देखिए कई जगह पर हम समझ जाते हैं को जो भी शब्द हमसे कहा गया जाता है, पर ये अप्रोप्रिएट वर्ड नहीं होता virus के लिए, because virus only can multiply. ये गुणन करते हैं अपना, एक से दो, दो से चार हो जाएँगे, पर ये हमारे जैसे प्लांट्स की जैसे ग्रो नहीं करते, बढ़ते नहीं हैं कि अभी ये छोटे हैं, बच्चे हैं, फिर बड़े होंगे, ऐसा नहीं है। They don't grow and they don't divide, जैसे बैक्टीरिया में आप देखते हैं। They don't possess both type of, और they we can say that they possess either RNA और DNA, they have only one kind of nucleic acid, one type of nucleic acid. ऐसा नहीं मिलता कि उसमें आरएनए डीएनए दोनों होगा, एक ही होगा। ये virus पार्टिकल जो होते हैं, एक सिंगल virus पार्टिकल, पार्टिकल देखिए हम क्यों कह रहे हैं, हम इन्हें ऑर्गेनिज्म वैसे कह रहे हैं क्योंकि हम पढ़ इनको उसी तरीके से रहे हैं, पर सही शब्दों में इन्हें हम ऑर्गेनिज्म नहीं कह सकते, क्योंकि एक ऑर्गेनिज्म की जो एक खूबियां होती हैं, जो कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, वो इसमें नहीं होते। इनमें एक virus पार्टिकल, देखिए जब स्टैनले ने जैसे ही इनको क्रिस्टलाइज करा, ये चीज़ क्लियर हो गई कि ये पार्टिकल की फॉर्म में पाए जाते हैं। सिर्फ लिविंग बॉडी के अंदर, it may be a plant, it may be an animal, it may be a human body, अगर उसके अंदर एक लिविंग सेल के अंदर होते हैं, in that case they show their, uh, nature of organism like virus, otherwise they are just in, जिसे कहना चाहिए आप निर्जीव की तरह से वो पड़े रहते हैं कण के रूप में, पार्टिकल के रूप में। तो एक सिंगल virus पार्टिकल को हम वायरियन के नाम से जानते हैं या विरियन के नाम से जानते हैं। तो एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है that one virus particle is known as virion. अब इसमें एक शब्द और आता है, वायरॉइड होता है, वायरुसॉइड होता है, उनके बारे में हम बाद में बात करेंगे। Does and then does not have they, they don't have its own complete enzyme system. जो virus होते हैं पार्टिकल्स, उनमें अपना खुद का कोई एंजाइम सिस्टम नहीं होता। ऑल्दो आपको आगे हम बताएँगे कि अभी फ़िलहाल जो खोज हुई है उसमें एंजाइम का हमें कुछ पता लगा है कि कोई एंजाइम इसमें होता है, लेकिन उसके बारे में अभी तक कम उस तरह से नहीं कहा गया। जैसे न्यूरामिनिडेज जो एंजाइम है, न्यूरामिनिडेज ये फर्स्ट एंजाइम है। रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज के बारे में जो ट्यूमर वायरसेस थे उनमें से खोजा गया था, तो उनकी बात हुई थी। तो हम कह सकते हैं कि किसी में मौजूद भी हो सकता है, किसी में नहीं। तो पर कंप्लीट एंजाइम सिस्टम इसमें प्रेजेंट नहीं होता। ये किसका एंजाइम सिस्टम को यूज करता है अपने कण बनाने के लिए? ये होस्ट के एंजाइम सिस्टम का इस्तेमाल करता है। तो ये खुद तो मास्टर बन जाता है और उसको होस्ट को एक नौकर की तरह से इस्तेमाल करता है, उसको ऑर्डर देता है मेरा ये काम करिए, मेरा ये काम करिए। तो हम इस रिलेशनशिप को मास्टर स्लेव रिलेशनशिप भी कह सकते हैं। Then इसमें जो फिल्ट्रेबल होता है, ये बैक्टीरियल फिल्टर के थ्रू फिल्ट्रेबल हो सकता है, ये यानी फिल-, फिल्टर हो सकता है ये बैक्टीरियल फिल्टर से, ये भी एक इसकी क्वालिटी है। इसका मतलब ये बैक्टीरिया से भी छोटा होता है, अल्ट्रा अल्ट्रा माइक्रोस्कोपिक होते हैं ये। Then ये इंट्रासेल्यूलर होते हैं, ये आपको हमने अभी अभी बताया है आपको। इंट्रासेल्यूलर का मतलब क्या होता है? विद इन अ सेल, एक कोशिका के अंदर। ये ऑब्लिगेट पैरासाइट होते हैं, यानी अविकल्पी परजीवी। अगर किसी को टोबैको मुझे टोबैको पे करना है इन्फेक्शन, तो वो टोबैको पे ही करेगा, उसके पास और कोई ऑप्शन नहीं है कि वो टोबैको के अलावा हम कह दें भाई किसी दूसरे पर कर ले, तो ऐसा नहीं होता। इसका मतलब ये अविकल्पी परजीवी होते हैं। They show replication. ये देखिए अभी हमने कहा था they never grow, they never divide, but they show replication, यानी ये अपना प्रतिकृतिकरण करते हैं, अपनी जैसी प्रतियां और बना सकते हैं। They show special type of pathogenicity, जो रोग फैलाने की इनकी क्षमता होती है वो भी बहुत स्पेशल उसमें होती है। किस तरह से कि टेम्परेचर को लेकर के बहुत, अ, सेंसिटिव होते हैं। जैसे 56 से 60 डिग्री सेंटीग्रेड पर, सेल्सियस पर अगर आप 30 मिनट्स इन्हें रख दें तो ये इनएक्टिव हो जाते हैं, यानी they come in the form of a crystal. और यू में से कि वो जो उनका डीएनए होता है उसमें कहीं कोई आरएनए, डीएनए या न्यूक्लिक एसिड में चेंज आ जाता है और वो इनएक्टिव फॉर्म में आ जाता है। They show host specificity, अभी आपको हमने बताया ऑब्लिगेट पैरासाइट कहते ही आ जाता है कि इनकी होस्ट रेंज जो होती है उसके प्रति ये बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक होते हैं। जो जिस होस्ट में करेगा डिजीज़ वो उसी होस्ट को एक तरह से अपना शिकार बनाएगा। Haploid in nature, sorry, naturally जब ओनली वन टाइप ऑफ इनमें न्यूक्लिक एसिड होगा तो हम कह सकते हैं that virus are और viruses are haploid in nature. And then they show antigenic property. देखिए जो एंटीजन होते हैं उनके प्रति ये दिखाते हैं अपना रिएक्शन। You know antigen जो बाहर के प्रोटीन्स होते हैं।
आपको एंटीजन एंटीबॉडी हमने बताया था जब बैक्टीरिया आपको पढ़ाया था कि जो आउटर जो प्रोटीन्स होते हैं जो कि किसी की बॉडी में नहीं होते, बाहर से आते हैं, उनको हम बोलते हैं एंटीजन्स। जो बॉडी उनके अगेंस्ट बनाती है उसे बोलते हैं, वो भी प्रोटीन होते हैं, उन्हें हम बोलते हैं एंटीबॉडी। अब ये virus जो होते हैं वो एंटीबायोटिक्स से अफेक्ट नहीं होते। ये एक बहुत बड़ी एक तरह की बात है। अब क्यों नहीं होते, देखिए जो एंटीबायोटिक्स होते हैं ये आपको बता चुके हैं हम कि एंटीबायोटिक्स जो कि किसी बायोलॉजिकल क्रीचर या किसी बायोलॉजिकल एंटिटी के अगेंस्ट काम करें, एंड स्पेसिफिकली ये जो एंटीबायोटिक्स होती हैं दे वर्क अगेंस्ट बैक्टीरिया। अब ये बैक्टीरिया तो है नहीं तो इनके ऊपर एंटीबायोटिक का असर नहीं होता, लेकिन आप समझ रहे होंगे कि जब भी कभी वायरल फीवर होता है तो आपको डॉक्टर्स प्रिस्क्राइब करते हैं एंटीबायोटिक्स, वो क्यों देते हैं फिर? कई बार बड़े बुजुर्ग हमारे कहते हैं अरे भाई जुकाम है, खांसी है, ये तो अपने आप ही जाएगी, अपना रेजीम पूरा करके, अपना टाइम पूरा करके। वो भी गलत नहीं है क्योंकि उनका कहना सही है। virus के ऊपर कोई एंटीबायोटिक काम नहीं करती। हम एंटीबायोटिक्स इसलिए लेते हैं जिससे कि कोई सेकेंडरी इन्फेक्शन ना हो, कि virus के कारण जो हमें डिजीज़ हुई है या जो virus के कारण हमारी बॉडी में कुछ इन्फेक्शन हुआ है, उस इन्फेक्शन की वजह से कोई सेकेंडरी इन्फेक्शन और ना हो जाए हमें, इस वजह से हमें एंटीबायोटिक्स दी जाती हैं। अब ये virus जो होते हैं they can survive between, इनकी पीएच रेंज भी आप देखिए ये क्यों ना जीवित रहेंगे, क्योंकि ये पीएच पाँच से लेकर के देखिए एसिडिक उसमें भी जा रहे हैं और अल्कलाइन में भी जा रहे हैं, पाँच से नौ के बीच में ये बड़े आराम से सर्वाइव कर सकते हैं। They remain active for long time in fifty percent solution of glycerol, उसमें भी ये अपने आप को काफ़ी कुछ सहूलियत से ये पाते हैं। अब virus एक्सट्रैक्ट जो होता है ये कई बार हाई प्रेशर और हाई जो साउंड फ्रीक्वेंसी होती है उसकी तरफ भी अपना रिस्पॉन्स शो करता है, उस पर ये इनएक्टिव हो जाता है। And they get precipitated by many chemicals like ethyl alcohol and acetone and can भी can be again dissolve, यानी इनको आप एक तरह से प्रेसिपिटेट भी कर सकते हैं। आपको बता चुके हैं हम कि ये क्रिस्टल की फॉर्म में आ जाते हैं और फिर से दोबारा से डिसॉल्व होके एक्टिव भी हो जाते हैं। And some findings say that the virus can be made inactive by using UV etcetera etcetera. UV light से भी इन पर असर हो सकता है। देखिए आप सोच रहे होंगे कि जो कोरोना virus की बात हो रही है अभी इन्हीं दिनों पेंडेमिक के दौरान, तो इसको भी, लेकिन यूवी लाइट हमारे लिए हार्मफुल है, इसलिए हम इसको इस्तेमाल नहीं करते। They can remain active और remain inactive in crystal form. ये बात आपको हमने बताई है कि जो virus होते हैं वो क्रिस्टल फॉर्म में हमेशा इनएक्टिव होते हैं, लेकिन जैसे ही इन्हें कोई लिविंग होस्ट मिलता है ये बिल्कुल सक्रिय हो जाते हैं, they become active. They show response to temperature, radiations and chemical substances.
As I earlier told you, do not have, they do not have fat, polysaccharides etcetera. ये चीज़ें देखिए जो इनका अंदर नहीं रखते ये, लेकिन जो इनके बाहर एनवेलप होता है, जो बाहर की तरफ इनके कुछ वायरसेस होते हैं जिनमें कि बाहर एक आवरण मौजूद होता है, उसमें ज़रूर इनकी मात्रा मौजूद हो सकती है, लेकिन जो इनकी कोर बॉडी होती है उसमें ये मौजूद नहीं होते। जो नेचर ऑफ virus है वो बहुत ही यूनिक है। अब आपने इतने सारे कैरेक्टरिस्टिक्स जान लिए तो आपको ऐसा नहीं लगा कि ये कुछ अजीब ही तरीके के जीव हैं? ये इनका नेचर जो है वो बहुत ही यूनिक है। इनमें दोनों प्रकार की प्रॉपर्टीज़ हैं, एनिमेट प्रॉपर्टीज़ भी हैं, इनएनिमेट प्रॉपर्टीज़ भी हैं। जो इनकी मतलब प्राणियों जैसी है जो है एक्टिविटीज़ या इसे कह लीजिए प्रॉपर्टीज़, उनमें आप कैसे जान सकते हैं कि एनिमेट एक्टिविटीज़ या एनिमेट जो इनकी प्रॉपर्टीज़ हैं वो कौन सी हैं? कि सबसे पहला इनमें जेनेटिक मटेरियल मौजूद होता है, आरएनए या डीएनए, जो कि इन्हें प्राणियों जैसा कहलाने में मदद करता है। दूसरा कि जेनेटिक मटेरियल जो होता है वो होस्ट सेल में जाके रेप्लिकेट करता है, प्रतिकृतिकरण करता है। फिर इनमें म्यूटेशन होता है। आप इन दिनों सुन रहे हैं आपकी virus की बार बार म्यूटेंट फॉर्म आ रही है, यानी जैसे ही टेम्परेचर में वेरिएशन होता है, कुछ और चेंज होता है एनवायरनमेंट में, virus अपने आप को ऑटोमेटिकली म्यूटेट करके दूसरी फॉर्म में ले आ रहा है। तो आप इन शब्दों को सभी समझ रहे होंगे कि जो virus है वो लिविंग बीइंग्स में अगर मौजूद है तो ये उसकी एक, एक लिविंग बीइंग्स वाली एक तरह की कैरेक्टरिस्टिक है कि ये म्यूटेंट फॉर्म में भी मिल सकता है। They can multiply only in living cell, तो इसका मतलब ये लिविंग है, तभी तो लिविंग सेल में मल्टीप्लाई कर पा रहे हैं। दे एग्जिबिट होस्ट स्पेसिफिसिटी, ये भी एक एनिमेट कैरेक्टर है इनका कि होस्ट के प्रति इनकी एक तरह की स्पेसिफिक नेचर है। इनके अलग-अलग शेप होते हैं, अलग-अलग साइजेस होते हैं। They have antigenic property and they show response to temperature, moisture, chemical, radiations etcetera. कोई भी स्टिमुलेंट इनको मिलता है तो they quickly show response to these stimulants. They are infectious in nature. They can be transmitted from one host to another host. So these are all properties which show that virus has, a virus has the animate characteristics. Then inanimate, यानी निर्जीव जो इन्हें बनाती है वो कौन सी इसकी प्रॉपर्टीज होंगी? तो सबसे पहला आपको बताया कि स्टैनले ने जो एक बहुत बड़ा कार्य किया जिस पर उन्हें नोबेल प्राइज मिला कि उन्होंने इसे virus को क्रिस्टल फॉर्म में प्राप्त करा। So they can be crystallize. This is the most important inanimate property of a virus.
Then they don't possess cell membrane, cell wall, cell organelles. Nothing is present in the inside a virus. Respiration does not occur and they are inert outside the specific host. They show activity only when they are inside a living host, and they are autocatalytic and lack functional autonomy. Functional autonomy यानी इनके पास में कार्य करने की स्वायत्तता नहीं है। जब ये जाते हैं उसमें लिविंग उसमें किसी भी होस्ट में सेल में, तब जाकर के ये अपनी फंक्शनल ऑटोनॉमी फंक्शनल या कुछ काम उससे करवा पाते हैं। So these are few features और characteristics which make them animate as well as inanimate. Next उसमें हम इनके स्ट्रक्चर को डिस्कस करेंगे, इसके बारे में जानेंगे।